हेलो प्रेंड वेलकम टू माई चैनल हम अपने एमजो सेलर पैनल में सेकंड मोबाइल नंबर को कैसे अपगेट करें जब भी हम अपना सेलर पैनल लॉगिन करते हैं तो आईडी पासवर्ट डालने के बाद एक OTP रिक्वाइर होता है जब हम वो OTP एंटर करते हैं तब हम अपने सेलर पैनल में लॉगिन कर सकते हैं अगर रिजिस्टर मोबाइल नंबर आपका नहीं है तो आपको बार बार OTP पूछना पड़ता है उस परसंद से जिस परसंद के पास हो मोबाइल नंबर है उसकेस में आप अपना सेकंडरी मोब पाइल नंबर अपडेट कर सकते हैं उससे पहले फ्रेंड मेरे पास आपके लिए बहुत अच्छा ओफर है अगर किसी को अपना एमजोन पर रिजिस्टरेशन करवाना है तो हम तो हमें कॉंटेक्ट करें हम फ्री रिजिस्टरेशन के साथ फ्री सर्विस भी प्रोइड करा चाहरा हूँ क्योंकि जब हम Amazon का एक नय कंनग करते हैं तो अबर पी तो आपको हमेंसे बार बने से अक्ट करें अपने संब्र negotiations is कर सकते तो उसकेस में क्लाइंट से तो नमर मांगा नहीं तो उसकेस में मुझे एक सेकेंडर अपडेट करना पड़ता है तो कैसे करते हैं तो आईए बताता हूं आपको सबसे पहले हम आएंगे राट इंट साइड में इस setting option दिखेगा यह मैजों सेलर सेलर सेंटर पेंटर का new dashboard है पहले दूसरे टैप का आता था अब यह दूसरत आप का रधा आता है ठिक है इस setting option दिखेगा आपको right and side में में आपको view करके दिखा देता हूँ ठिक है प्राइमरी मोबाइल नमबर यह आपका बैसिकली वह मोबाइल नमबर जो आपने अकाउंट करेट करते समय दिया है और जब भी मैं इस अकाउंट को लॉग इन करूंगा तो हमेशा जो ओटी पी जाएगा वो इसी नमबर पर जाएगा ठीक है लेकिन अब मैं आपको यह सिका ना भी कर पाऊंग तो मैं अपने नमबर पर OTP मंगा के अकाउंट लोगिन कर सकता हूं ठीक है तो आपको समय जैसे यह लोगिन सेटिंग और स्कुरेटी का ओप्शन आ जाएगा आप नीचे आएंगे सबसे नीचे दिखेगा तू स्टेप वेरिपिकेशन मैं आपको व्य जिस्ट पर आको दीख नियकर का एड़ न्यू नंबर में आपको किलिक करना एं जैसे आध्यू नंबर पर क्लिक करोगज मॉबा crianstellen और पर मुबाइल नमबर डालना है जिस पर आपको बंगाना है ठीक है जैसे मैं डाल रहा हूं डबल 9 9214 841 ठीक है कंटिन्यू करूँगा अब यहाँ पर एक ओटीपी जाएगा मेरे मुबाइल नमबर पर अभी ओटीपी में मैंने शेल कर दूंगा यहाँ पर है ठीक है और कंटिन्यू करूँगा है ठीक है तो यह सक्सेस्पुली सक्सेस्पुली सेकेंडरिल नमबर अपडेट हो गया है अब मैं इस अकाउंट को महन लिज्या आपके सामने लॉग आउट कर देता हूं ठीक है अब हम इससे दुबारा लॉग इन करेंगे तो देखो फ्रेंट यह जो अब यह टू इस्टप वेटिकेशन मांग रहा है मतलब एक OTP आएगा इंटर करना उसके बाद अपने अकाउंट में लोग इन कर पाएंगे तो यह यह मेरे क्लाइंट का जो नंबर है उस पर OTP गया है बट मैंने अभी आपको सिखाया कि वहाँ पर अपना सेकेंड नंबर कैसे अपडेट करते हैं जो मैंने सेकेंड नंबर अपडेट कर रखा है अब सब्सक्राइब क्लाइंट का नंबर है लास्ट में 821 और यह मेरा नंबर है 841 अब मुझे ओटीपी चाहिए अपने 841 वाले नंबर पर तो टैक्स्ट या कॉल के थ्रू में ओटीपी मंगा सकता हूं तो मुझे टैक्स्ट के थ्रू जाता हूं ठीक है सेंड ओटीपी पर क्लिक किया अब ओटीपी मुझे मेरे फोन पर रिसीव होगा ठीक है अब मैं से हां एंटर करूंग तो तो देखे अबने सक्सेस्फुली मैंने इस अकाउंट में लॉगिन कर लिया तो यह information अगर आपको अच्छे लगी हो तो चैनल को subscribe करें शेयर करें लाइक करें थैंक्स